किसान भाइयों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि मूंगफली की फ़सल में खरपतवार को किस प्रकार से हम नियंत्रण कर सकते हैं। किसान भाइयों, इस वीडियो में बहुत ही आसान तरीका मैंने बताया है तो आप लोग वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। और किसान भाइयों, अगर आपको वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आती है, अच्छी लगती है तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और किसान भाइयों, अगर आपको जानकारी अच्छी नहीं लगती है तो आपके पास डिसलाइक का ऑप्शन भी है, आप उसका उपयोग भी कर सकते हैं। किसान भाइयों, वीडियो को बिना देरी के शुरू करते हैं। चलिए बात करते हैं कि मूंगफली की फ़सल में खरपतवार को नियंत्रण कैसे करें। तो किसान भाइयों, यहाँ पर मूंगफली की फ़सल में हमें खरपतवार नियंत्रण के लिए इमिजाथाइपर 10 परसेंट एस का स्प्रे करना पड़ता है। किसान भाइयों, यहाँ पर जो इमिजाथाइपर 10 परसेंट एस आती है, वो अलग अलग कंपनियाँ अलग अलग नाम से प्रोडक्ट बनाती है। जैसा कि अडामा कंपनी बनाती है विड ब्लॉक के नाम से और बी एस एफ़ परस्यूट के नाम से बनाती है। किसान भाइयों, यहाँ पर हमें कंपनी नहीं देखना है, हमें केवल टेक्निकल चाहिए। इमिजाथाइपर दस परसेंट एस एल टेक्निकल होना चाहिए। और किसान भाइयों, जो इमिजाथाइपर दस परसेंट एस एल आता है, एस एल का मतलब सोल्यूबल इन लिक्विड, मतलब कि इसको जब हम गोल बनाते हैं तो अगर हम बाल्टी में गोल ना बनाएँ और जो इमिजाथाइपर रहती है उसको एक पानी से भरी टंकी में अगर एक ढक्कन ऊपर से डाल दें और उसको किसी लकड़ी की सहायता से भी ना हिलाएँ तो भी वो बहुत ही जल्दी पूरी टंकी में घुलकर उसके अंदर मिल जाएगी। इसका मतलब यही होता है एसएल का मतलब। तो किसान भाइयों, ऐसे खरपतवार अगर आपके खेतों में उग जाते हैं, यानी कि चौड़ी पत्ती और संकरी पत्ती के खरपतवार अगर आपके खेत में उग रहे हैं और वो तीन से चार या दो तीन पत्ती के खरपतवार हो, यानी कि आपकी फ़सल लगभग 25 से 30 दिन की होनी चाहिए। उससे ज़्यादा स्टेज पर अगर होगी तो उसमें खरपतवार भी बड़े हो जाते हैं। खरपतवार में फिर पाँच से छः पत्तियाँ निकल जाती है तो दवाई अपना असर नहीं दिखाती है और फिर किसान भाई बोलते हैं कि हमारे तो कुछ फ़ायदा ही नहीं हुआ। तो किसान भाइयों, यहाँ पर अगर आपकी फ़सल 25 से 30 दिन की अवस्था में है और जो खरपत खरपतवार उग रहे हैं वो लगभग दो से तीन या फिर चार पत्ती के हैं, तो अगर आप उस टाइम पर स्प्रे करते हैं तो ये उसका रिजल्ट बहुत ही शानदार देगी। और किसान भाइयों, अगर आप फिर बाद में स्प्रे करते हैं तो उसका रिजल्ट इतना अच्छा नहीं मिल पाएगा। अब किसान भाइयों, बात करते हैं कितनी मात्रा रखनी होती है। तो किसान भाइयों, इसकी मात्रा की बात की जाए तो एक एकड़ में ढाई सौ एम एल आपको इमिजाथाइपर दस परसेंट एस एल लेना है। दोस्तों, यह ढाई ढाई सौ सबसे छोटी पैकिंग इसकी ढाई सौ एम एल ही आती है, जो कि एक एकड़ के लिए बनाई गई है। तो दोस्तों, यहाँ पर ढाई सौ एम एल में इसमें तीन प्रोडक्ट निकलते हैं, तीन पाउच निकलते हैं, जिसमें दो डब्बियाँ रहती है, एक पाउच रहता है। तो किसान भाइयों, इसमें एक इमिजाथाइपर आता है और एक अमोनियम सल्फेट और एक चिपको आता है, जिसमें हमें जब हम गोल बनाते हैं तो आपको 10 डब्बे पानी के ले लेना है और सबसे पहले आपको इमिजाथाइपर वाली दवाई का उसमें डालना है पानी में। और किसान भाई उसके बाद में अमोनियम सल्फेट और उसके बाद में उसका गोल बना ले, फिर ऊपर से आप चिपको डाल देवें। किसान भाइयों, अब आप 10 टंकी प्रति एकड़ के हिसाब से करते हैं तो आप बराबर मात्रा में उसका पूरा स्प्रे कर देवे, मतलब कि ना तो दवाई बचाएँ और ना ही उसका ज़्यादा गोल बनाएँ। सभी वो ढाई सौ एम एल जितने भी पानी में आपने मिलाई है वो पूरी आपके एक एकड़ में आ जानी चाहिए। और किसान भाइयों, मात्र आठ से दस दिनों के अंदर इसका रिजल्ट मिल जाएगा। और किसान भाइयों, इसके अलावा अगर आपके खरपतवार बड़ा होगा तो उस पर ज़्यादा असर नहीं दिखाएगी। और किसान भाई, इसके अलावा जो नया खरपतवार उगने वाला होता है, यानी कि जो उगा नहीं है, मतलब ज़मीन के अंदर अंकुरण हो चुका है खरपतवार, उस पर भी यह असर दिखाती है और उसको भी उगने नहीं देगी। मतलब जो खरपतवार उग रहे हैं उनको तो कंट्रोल करेगी ही, परंतु जो खरपतवार उगने वाले हैं ज़मीन के अंदर से, उनको भी कंट्रोल कर लेगी। तो किसान भाइयों, यह थी कुछ जानकारी। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो अब लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।